जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्च माह के तीसरे सप्ताह के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए मार्च माह का तीसरा सप्ताह यानी 15 मार्च से 21 मार्च तक का समय कैसा रहेगा और इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर, आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा। ये राशिफल लग्न और चंद्र पर आधारित है और इन्हीं चंद्रमा की स्थितियों के आधार पर आपका प्रेम जीवन कैसा होगा, पारिवारिक जीवन कैसा होगा, आपका बिजनेस कैसा चलेगा, आपका करियर, आपको नौकरी, आपका स्वास्थ्य, सभी के बारे में हम विस्तार से जानेंगे। तो सबसे पहले तो आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको ज़रूर दबाएं, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कन्या राशि की 15 मार्च से 21 मार्च तक। और देखिए, अगर हम चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा इन सात दिनों में वृश्चिक राशि से कुंभ राशि तक जाएंगे, यानी आपके तीसरे भाव से गोचर करेंगे और आपके तीसरे भाव से पंचम छठे छठे भाव तक जाने वाले हैं। तीसरे भाव से छठे भाव तक चंद्रमा की स्थिति होगी और इन सात दिनों में कई तरह के बदलाव देखने को मिलेंगे, क्योंकि ग्रह नक्षत्र बदलेंगे, चंद्रमा बदलेगा, जिससे कुछ योग अच्छे बनेंगे, कुछ योग सावधानी वाले बनेंगे। तो सब कुछ हम विस्तार से बात करते हैं। सबसे पहले जानेंगे 15 और 16 मार्च दोपहर 12 बजे तक की चंद्रमा की स्थिति वृश्चिक राशि में, आपके तीसरे भाव में, पराक्रम के भाव में, आपकी वाणी के भाव में, छोटे भाई बहनों के भाव में। तो देखिए, ये जो चंद्रमा की स्थिति होगी ये काफ़ी अनुकूल भी है और कुछ सावधानियां भी हैं। पहली बात तो देखिए, यहाँ से जो चंद्रमा की स्थिति की अगर हम बात कर रहे हैं तो उसकी दृष्टि आपके भाग्य भाव पर पड़ रही है, जिससे एक तो आपको अपने भाग्य का साथ मिलता हुआ नजर आएगा, कुछ कामों में भाग्य साथ देगा। और जो जातक ऐसी जगहों पर काम करते हैं, आप जर्नलिस्ट हैं, आप लेखन का काम करते हैं, ऐसे क्षेत्रों में आप काम करते हैं, तो उनको थोड़ी सावधानी ज़रूर रखनी होगी। थोड़ी सी आप सावधानी रखेंगे तो अच्छे से इस समय को आप व्यतीत कर पाएंगे। साथ ही देखिए, कुछ यात्राओं का योग भी है, लंबी दूरी की यात्रा भी इस समय हो सकती है और जो हायर एजुकेशन के बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छा ये समय रहेगा। अगर आप अभी अपनी पढ़ाई कंप्लीट की है तो देखिए, आपका प्लेसमेंट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बने हुए हैं। आपका प्लेसमेंट हो सकता है, आपको खुशियाँ मिल सकती हैं। और अगर आप किसी हायर एजुकेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आप कहीं एडमिशन पाना चाहते हैं, तो किए गए प्रयासों में सफलता मिलेगी। काफ़ी एनर्जेटिक आप रहेंगे, पराक्रम से भरपूर रहेंगे, कॉन्फिडेंट रहेंगे और ये आपका जो कॉन्फिडेंस होगा आपको आगे चलने के लिए प्रेरित करेगा। इसके अलावा इस समय देखिए फॉरेन ट्रिप पर अगर आप जा रहे हैं तो वो लाजवाब होगा और फॉरेन ट्रिप के लिए बहुत अच्छे यहाँ योग बने हुए हैं। अचानक से हो सकता है आपको मौका भी मिल जाए, कहीं से ऑफर आ जाए फॉरेन ट्रिप पर जाने का, तो आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो स्थितियां जो है इन डेढ़ दिनों में काफ़ी अच्छी बनती हुई दिखाई दे रही हैं। अब हम आगे के समय की बात करते हैं। 16 मार्च दोपहर 12 बजे से चंद्रमा राशि परिवर्तित करेंगे, आपके चौथे भाव में आ जाएंगे। 17-18 मार्च चंद्रमा चौथे भाव में रहेंगे, जो आपके माता का भाव है, जो आपके सुख का भाव है। तो ये जो स्थितियां होंगी बहुत लाजवाब होंगी। तो आपकी माता के साथ एक तो आपके जो संबंध होंगे वो बहुत अच्छे होंगे, उनका सपोर्ट आपके काम को बहुत ज़्यादा इस समय मिलने वाला है। इस समय आपकी माता का साथ और उनका आशीर्वाद आपको ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा, कुछ ऐसे प्रॉफिट दिलवाएगा जो आप चाहते थे और वो आपको नहीं मिल पा रहे थे, और ऐसे प्रॉफिट आपको इस समय देखने को मिल सकते हैं। इस समय आपकी जो घर का माहौल होगा, परिवार का माहौल होगा, वो बहुत खुश में रहेगा, सुख में रहेगा और आप अपने परिवार के प्रति इस समय पूरी तरह से समर्पित होंगे और बहुत से ऐसे बदलाव करना चाहेंगे अपने परिवार में जो आपको पॉजिटिविटी से भर देंगे। हो सकता है आप कुछ रेनोवेशन का काम करा दें, कुछ नई खरीदारी कर लें, कुछ ज़रूरत की चीज़ों की खरीदारी करें और जो आपके सुखों में वृद्धि करने वाली हो। तो ऐसी चीज़ों पर आप इस समय खर्चा करेंगे और जिनको खर्च करते समय आपको कोई दुख भी नहीं होगा कि खर्चा हो गया है और ना ही वो आपकी जेब पर भारी पड़ने वाला है। तो सुखों में तो वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। देखिए, अगर आप किसी कोई बिल्डर है या भवन निर्माण करते हैं या आप कोई प्रॉपर्टी से जुड़ा काम करते हैं तो उसके लिए बहुत बेहतरीन ये अवसर होंगे। ये ढाई दिन आपकी धन में इजाफा करने वाले होंगे, आपकी बहुत अच्छी डील फाइनल करा सकते हैं, कोई अच्छी डील आपको मिल सकती है जिसे देखकर आप काफ़ी प्रसन्न होंगे। तो अगर ऐसा मौका मिलता है तो उसे लपक कर आपको लेना है और जितना आप उसमें अपना फोकस कर सकते हैं, जितना आप उसमें अपने आप को इन्वॉल्व कर सकते हैं उतना करें। लाभदायक स्थितियां हैं, ऐसी स्थितियां आपको अच्छा लाभ दिला सकती हैं। और देखिए, अगर हम बेरोजगार लोगों की बात करें तो अगर आपके पास रोजगार नहीं है तो आपके लिए रोजगार के भी योग है, लेकिन प्रयास करने पर मिलेंगे। अगर प्रयास कर रहे हैं तो सफलता मिलने की बहुत ज़्यादा उम्मीदें बनी हुई हैं। रोजगार की प्राप्ति के अवसर आपको मिलने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप देखिए जॉब कर रहे हैं तो यहाँ आपको कोई खुशी की बात सुनने को ज़रूर मिल सकती है। हो सकता है वेतन वृद्धि हो जाए, हो सकता है बॉस आपकी तारीफ करे या कुछ ऐसी डील आप फाइनल कर पाएँ, अपने सहयोग के साथ मिलकर आप अच्छा कर पाएँ। तो स्थितियाँ जो है वो काफ़ी अच्छी बनी हुई हैं, बस आपको लाभ उठाना है उन सभी स्थितियों का। इस समय आपके कामों की भी तारीफ होने वाली है। जिस जगह आप काम करते हैं वहाँ आपके काम को भी सराहा जाएगा। तो अच्छे योग बने हुए हैं जो आपकी स्थितियों को बहुत अच्छा बना रहे हैं। ग्रह नक्षत्रों का साथ आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद देखिए चंद्रमा की स्थिति बदलेगी और चंद्रमा आपके धनु राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि 18, 19 और 20 की स्थिति होगी। तो यहाँ चंद्रमा की जो स्थिति होगी वो देखिए धनु राशि में गुरु बृहस्पति है, मंगल है, केतु है और यहाँ चंद्रमा आएँगे। चार चार ग्रह एक साथ हैं, तो यहाँ आपको काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट मिलने वाले हैं। इससे एक तो आपको अपनी नौकरी में यहाँ तरक्की होती हुई नजर आएगी, आप काफ़ी एनर्जेटिक होंगे और उस एनर्जी का जो आप प्रयोग करेंगे वो अपने कामों को सफल बनाने के लिए करेंगे। ये जो समय होगा ये आपकी बुद्धि में वृद्धि करने वाला होगा, क्योंकि देखिए आपके अच्छा समय रहेगा। चंद्रमा की स्थिति मकर राशि में होगी शनि के साथ, और शनि के साथ चंद्रमा जो है मिलकर एक ग्रहण दोष बना रहा है। लेकिन यहाँ देखिए जो विदेश से लाभ प्राप्त करते हैं, जो विदेश से किसी तरह से जुड़े हुए हैं, उनके लिए अच्छी स्थितियां बनेंगी। और अगर प्रेम संबंधों की कहे बात करें तो देखिए प्रेम संबंधों में थोड़ी सी सावधानी आपको रख के चलना होगा। प्रेम संबंध आपके यहाँ थोड़ी तनातनी रह सकती है, आ, कुछ ऐसी स्थितियां बन सकती हैं कि वाद विवाद की स्थिति हो जाए, तो थोड़ा सा संयम आप बरतेंगे तो आसानी से इस समय को आप बिता पाएंगे। बल्कि माता के साथ आपका अच्छा संबंध बना रहेगा और माता को आप जितना खुश इस समय रख पाएंगे उतना अच्छा आपके लिए रहेगा, परिवार के लिए रहेगा। और आपको ये जो माता का साथ, माता का आशीर्वाद मिलेगा, उससे आपको आगे बढ़ने में भी सहायता मिलेंगी। किसी काम के सिलसिले में अगर आप डिसीज़न लेना चाहते हैं तो उसमें आप थोड़ी सी दुविधा में रह सकते हैं, या कहें तो डिसीज़न लेने में थोड़ी देरी हो सकती है, लेकिन आपको लाभ की प्राप्ति भी होगी। लाभ की भी आपके लिए देखिए योग बहुत अच्छे बने हुए हैं। अगर विद्यार्थियों की हम देखिए बात करें तो विद्यार्थियों को इस समय ध्यान देना होगा। अगर आप किसी जगह एडमिशन लेना चाहते हैं, आप कुछ नया कोर्स करना चाहते हैं, तो सोच समझकर आपको निर्णय लेना होगा, क्योंकि इस समय हो सकता है कि आपके द्वारा लिया गया जो निर्णय हो वो गलत साबित हो जाए। आप एडमिशन ले लें और आपका मन वो करने का ना हो, तो ऐसी स्थिति में आप बड़ी दुविधा में पड़ जाएंगे। इसीलिए सोच समझकर हर पहलू पर ध्यान देकर आपको एडमिशन लेना होगा। आप किस तरह से उस पर फोकस कर सकते हैं, आप उसे कर सकते हैं या नहीं। किसी की देखा देखी आपको या किसी के प्रेशर में आकर एडमिशन नहीं लेना है। और देखिए हम जो आपकी संतान की बात करें तो उसके लिए भी आपको उसको प्रेशर नहीं डालना है, अंडर प्रेशर नहीं करना है किसी काम को करने के लिए। या देखिए अगर एजुकेशन, अगर एग्ज़ाम चल रहे हैं और पढ़ाई का ये समय है, लेकिन फिर भी अगर वो पढ़ने में मन नहीं लगा पा रहा है तो उसको थोड़ा वक्त दें, उसके साथ या तो वक्त बिताएं या थोड़ा उसके माइंड को आप फ्रेश कर सकते हैं, लेकिन प्रेशर ना डालें। ऐसे में आकर ना वो कुछ पढ़ पाएगा और ना ही आगे इतना अच्छा कर पाएगा। तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान आपको, थोड़ा फोकस आपको अपनी संतान पर रखना होगा एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ों के मामले में, तो थोड़ा सा ध्यान रखें। अब हम आखिरी दिन की बात करते हैं इक्कीस मार्च की। तो चंद्रमा की स्थिति परिवर्तित होगी, कुंभ राशि में चंद्रमा जाएँगे और छठे भाव के चंद्रमा होंगे। तो छठे भाव में जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो देखिए अनुकूल भी है और कुछ सावधानियों वाली भी है। ये जो समय होगा ये कॉम्पिटिटिव लोगों के लिए बहुत अच्छा समय होगा। अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और आप इस अवधि में सम्मिलित होते हैं तो आपके लिए ये बहुत अच्छा बेनिफिट वाला समय होगा, आपको उपलब्धि मिल सकती है। लेकिन अगर आपका कोर्ट केस चल रहा है तो वहाँ आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी, आपको अपने शत्रुओं से सावधान रहना होगा। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ भी हो सकती हैं तो उसके लिए भी आपको थोड़ी सी सावधानी रख के यहाँ चलना होगा। लेकिन इसके अलावा आप एजुकेशन के फील्ड में अच्छा काम कर सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा ये समय है। इस समय अवधि में आपको अपने भाग्य का सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। एजुकेशन बहुत अच्छी आपकी रहेगी, आप बहुत अच्छा कर पाएंगे यहाँ, क्योंकि देखिए ये छठे भाव का चंद्रमा है और कुंभ राशि का चंद्रमा है और यहाँ देखिए बुध भी विराजमान है, तो बुध का सपोर्ट भी आपको मिल रहा है। और व्यापारी लोगों को जो साझेदारी में व्यापार करते हैं उनके लिए बहुत अच्छी स्थितियां हैं लाभ कमाने की, नाम कमाने की, नाम अपना ऊपर लाने की। तो ओवरऑल हम इस सप्ताह की बात करें तो देखिए ये सप्ताह आपके लिए काफ़ी अच्छा है। बस छोटी मोटी चीज़ें हैं जिन पर आपको ध्यान देना है, बाकी बहुत ही अच्छा ये समय रहेगा। दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।